यूटूब एप पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ भारत तक्नीक की करांतिकारी दोर में हैं और एक के बाद एक एतिहासिक कदम उठाकर करांतिकारी बदलाव कर रहा है नया बदलाव ये है कि अभारती लोग प्लेइन में भी मुबाइल पर बात कर सकेंगे देखे रिपोर्ट भारत तक्निक एक रांतिकारी दोर में है और एके बाद एक एधियासी कदम उठाकर करांतिकारी बदलाव भी कर रहा है नया बदलाव ये है कि अब भारतिये लोग प्लेइन में भी मुबाइल पर बात कर सकेंगे मतलब हवाई जहाज में नेट्रक दिया जाएगा जमीन से 3000 किलोमेटर आसमान में प्लेइन में बैठा इंसान भी अब मुबाइल पर बात कर सकेंगा बदलाव की बयार एक लंबे इंतिजार के बाद अंजाम तक पहुँची है बहुत पहले से ये कोशिश थी लेकिन अब जाकर इसको अनुमती दी गई है दूर संचार आयोग ने देश में हवाई उडानों और जल पोटों में मुबाइल सिवाओ की अनुमती दे दी है इस कदम से हवा में यातरा करने वाले यातरों के चेहरे पर खुशी दिखाई दी है तो जिसकी वेशे वो अपर प्रिवार से कंड़ा रहता है और प्रिवार पिछे चिंता कर रहा होता है कि अभी तक हमारा प्रिवार कहां है खबर से लोगों में खुशी है आसमान में आपके मुबाइल का एरपलिंग मोड काम करता नज़राय का सुविधा को जल्द से जल्द लागू करवाने के लिए दूर संजार नियामक प्राजिकरन ग्याने की ट्राई ने अलग-अलग कंपनियों को लाइसेंस देने के प्रक्र कारिया भी शुरू करने का एलान किया है पेरफलेंड है और अंदर स्टाफ क्या काम कर रहा है क्या सेल हो रही है हम इस बात का से बिल्कुल अवेर नहीं होता था जब हम प्लेन में चले जाते थे लोगों ने सुविधा का दिल खोल कर सुवागत किया है क्योंकि हवाई यातरा करने वाले यातरों के लिए ये बड़े खुश खबरी है यातरी प्लेन में सफर के दुरान अपने मुबाइल पॉन को सुचोन कर सकेंगे इसके साथ ही हवा में वाई फाई इंटरनेट का भी इस्तिमाल कर सकेंगे खबर अभी तक के लिए अमबाला से कमल प्रीत संभरवाल की रिपोर्ट एमबाल प्रेज अफर के लिए सकेंगे